प्रिय विद्यार्थियों, आज हम रोमांसवाद में अंग्र कलाकार का अध्ययन करेंगे। अंग्र का जन्म 1780 से अठारह ईस्वी में हुआ है। जिस समय देलाक्रा के नेतृत्व में रोमांसवाद का सामर्थ्य बढ़ता जा रहा था, जहाँ आग्युस्त डोमिनिक अंग्र को छोड़ नवशास्त्रीयतावादी चित्रकारों में कोई विशेष ख्याति प्राप्त चित्रकार नहीं रहा। अंग्र उम्र के सत्तरवें साल में पेरिस आए। वे दाविद के प्रिय शिष्य थे और विद्यार्थी दशा में उन्होंने कई पुरस्कार प्राप्त किए। तीन साल के भीतर ही दाविद व अंग्र में वैचारिक संघर्ष शुरू हुआ और अंग्र को दाविद की अवकृपा का सामना करना पड़ा। 1801 ईस्वी में उन्हें रोम पुरस्कार विजेता घोषित किया गया, किंतु फ्रेंच सरकार की आर्थिक स्थिति असंतोषजनक होने के कारण उनको और पाँच साल तक रोम नहीं भेजा गया। अंग्र कोई क्रांतिकारी विचारों के चित्रकार नहीं थे। दाविद के समान वे भी चित्रण में रेखाबद्ध स्पष्ट आकारों को प्रमुख स्थान देते और रंगों को गौण मानते। किंतु दाविद ग्रीक मूर्ति कला में प्राप्त गणितीय अनुपात शुद्ध आदर्शों का तत्परता से पालन करते, जबकि अंग्र मानवों व वस्तुओं के नैसर्गिक आकारों को सुंदर और आदर्श रूप देकर चित्रित करते। दृष्टिकोणों में यह मूलगामी अंतर होने से दाविद की आकृतियों में श्रेष्ठत्व है तो अंग्र की आकृतियों में मानवीय सौंदर्य है। अंग्र एक श्रेष्ठ रेखाचित्रकार थे और कला के इतिहास में उनकी तुलना के रेखाचित्रकार इने गिने ही हुए हैं। चित्र बनाने से पहले अंग्र सैकड़ों अभ्यास चित्र रेखांकित करते थे। उन्होंने यथार्थ व्यक्ति चित्रण को विशेष महत्व नहीं दिया, परंतु व्यक्ति चित्र बनाने के लिए जब वे यथार्थवादी पद्धति को अपनाते तब उनकी बराबरी कोई भी यथार्थवादी चित्रकार नहीं कर सकता था। 1806 से 1820 तक अंग्र रोम में रहे, जहां उन्हें रोम पुरस्कार देकर विशेष अध्ययन के लिए भेजा गया। वहां उन पर राफेल का बहुत प्रभाव पड़ा। 1820 से 1824 तक वे फ्लोरेंस में रहे। 1825 में दाविद की मृत्यु होने पर अंग्र फ्रेंच राष्ट्रीय कला संस्था के प्रमुख कलाकार बने और उन्होंने अपने विचारों को फ्रेंच कला क्षेत्र में कानून की तरह लागू किया। उस समय किसी भी कलाकार को जब तक फ्रेंच राष्ट्रीय कला संस्था में मान्यता प्राप्त नहीं होती, तब तक प्रसिद्धि व पैसा एक असंभव बात थी। कलाकार अपनी कलाकृतियों के विक्रय की बात भी नहीं सोच सकता था।
अंग्र के विचारों के अनुसार फ्रेंच कला शिक्षा संस्थाओं में रेखांकन पर बल दिया जाने लगा। वह विद्यार्थियों को रंगांकन आरंभ करने से पहले सालों तक केवल रेखांकन करना पड़ता था। अंग्र के सिद्धांत रेखांकन चित्रकला का एक मेव आधार है के देलाक्रा कट्टर विरोधी थे, किंतु फ्रेंच कला के इतिहास में देलाक्रा एक अपवाद मात्र कलाकार थे जो फ्रेंच राष्ट्रीय कला संस्था के विरोध के बावजूद ख्याति व धन प्राप्त कर सके और इसके पीछे क्या रहस्यपूर्ण कारण थे, यह हम पहले ही देख चुके हैं। स्त्री के नैसर्गिक सौंदर्य को आदर्श रूप देकर बनाए गए अंग्र के चित्रों में उद्गम व तुर्की हमाम नामा खाना प्रसिद्ध है। अंग्र एक उत्कृष्ट व्यक्ति चित्रकार थे। मादाम रेकामिये, फ्रांसवा माने आदि व्यक्ति चित्र प्रसिद्ध हैं। लुई बर्थ जैसे अपवाद मात्र चित्रों को छोड़ उनके व्यक्ति चित्रों में व्यक्ति की स्वभाव विशेषताओं के दर्शन हमें नहीं मिलता है। अंग्र के समान कोमल, सुनिश्चित व सजीव रेखा इससे पहले केवल राफेल ही बना सकते थे। इन गुणों से ही अंग्र की गणना संसार के श्रेष्ठ चित्रकारों में की जा सकती है, की जाती है, किंतु उनके चित्रों में हम मानवता के दर्शन की आशा नहीं कर सकते। रोमांसवाद व नवशास्त्रीयतावाद में इतनी भिन्नता होते हुए भी एक समानता थी, यथार्थ मानव जीवन से दोनों मीलों दूर थे। रोमांसवाद ने कल्पना की सहायता से कभी मनोरम तो कभी साहसपूर्ण घटनाओं से भरी हुई किंतु असत्य सृष्टि का निर्माण किया। वह नवशास्त्रीयतावाद ने आदर्शों को सामने रख ऐसी चित्र सृष्टि का निर्माण किया जो वास्तविकता से उतनी ही दूर थी। ऐसी कला निर्मित से समाज के पीड़ित लोगों को दुख मिटाने वाला नहीं था। बदलती परिस्थिति में पीड़ित वर्ग का राष्ट्रीय तथा सामाजिक महत्व बढ़ता जा रहा था। गोया व एल ग्रेको दोनों आधुनिक चित्रकला के पूर्व काल के चित्रकार हैं, परंतु उनकी कला प्रेरणा के रूप में एवं अंतर्गत कलात्मक गुणों के कारण आधुनिक चित्रकला के विकास में बहुत सहायक हुई। अतः पूर्व पीठिका में उन दोनों की कला का विचार भी आवश्यक है। Thank you.